प्रणाम मित्रों, स्वागत है आपका हमारे चैनल और पेज पर। आज साथ में हमारे डैडी बैठे हैं, आपके प्रश्न हैं और डैडी के उत्तर हैं। और आज का जो कंसेप्ट है तिरंगा गीत पर आधारित है। तो सबसे पहले प्रणाम करती हूँ डैडी को।
जीते रहो।
कैसे हैं डैडी आप, तबीयत कैसी है?
बस अब तबीयत क्या है, विल पावर से जिंदा है, इच्छा शक्ति है, उससे ही है।
हाँ। हम्म।
शरीर तो हर आदमी का, मैंने स्वयं ही लिखा है, समय की धारा में उम्र बह जानी है, लेकिन साथ में ये भी है कि दो पल के जीवन से ही एक उम्र चुरानी है।
हाँ। हम्म। हाँ। हम्म। आपको लगता है वो दो पल के जीवन से आपने एक उम्र चुराई है? आप मतलब सेटिस्फाइड हो?
नहीं, नहीं, सेटिस्फाइड जो हो गया।
हम्म। हम्म।
अब जैसे मेरा नाम ही है santosh आनंद,
हम्म। हम्म।
मैं तो इसे मृत्यु का प्रतीक मानता हूँ। क्यों कि संतोष जिसने कल जिसने संतोष में आनंद कर लिया, वो तो बैठा हुआ है, कोई करने की कुछ काम करने की ज़रूरत नहीं है।
हम्म। हम्म। हाँ। हम्म।
तो संतोष में आनंद नहीं, कर्म में आनंद होना चाहिए। काम काम करते रहे।
काम में।
मैं आज चाहे शरीर उतना साथ नहीं दे रहा है, लेकिन मैं कर्म कर रहा हूँ।
हम्म। हम्म।
मैं इतने अब प्रोग्राम किए मैंने, जिनमें मुझे नई नई बातें पता पड़ी और मैं सुन के दंग रह गया, क्योंकि मैं ऐसी जगह रहता हूँ, यहाँ दिल्ली में बाज़ार भी दूर है और ना यहाँ कोई जुलूस निकलता है, ना कोई जलसा होता है, ना कोई रैली होती है।
हम्म। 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 हाँ। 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 हम्म। हम्म। हम्म।
अच्छा, टीवी पर तो टीवी वाले अपनी पसंद की चीज़ दिखाते हैं।
हम्म। पर जब ये मकान आप लोग, मम्मी हम लोग तो बहुत छोटे थे, जब मकान तैयार किया जा रहा था तो आप दोनों ने ही बड़ा इस जगह को पसंद किया था।
हाँ।
एक अच्छी जगह, दिल्ली की अच्छी जगहों में से एक मानी जाती है और है ना, और बड़ी शांत इलाका माना जाता है और पॉश दिल्ली के एरियो में से एक है ये।
हाँ, मानी तो जाती है। हाँ, शांत है जी।
तो अब कहीं ना कहीं सिकंदराबाद को मिस करते हो या मिंटो रोड वाली लाइफ को मिस करते हो?
मैं सिकंदराबाद को तो दिन रात याद करता हूँ, जो मेरा बचपन बीता है और जिसमें मतलब एक तरह से अभाव ही अभाव था।
अच्छा। हाँ। हाँ। हाँ हाँ।
उस अभाव को भरने के लिए तो मैं कुछ ना कुछ करता रहता था।
हाँ। हाँ।
वो उसे आप शैतानी भी कह सकते हैं।
पर तब आपको ये नहीं लगता होगा कि कहीं भी अभाव है?
नहीं, बिल्कुल नहीं, बल्कि उसमें आनंद आता था जीवन में, फिर आगे बढ़ने का, फिर सोचा, फिर घर की परिस्थितियाँ, ये सारी चीज़ें।
हम्म। हाँ। जीवन में। हम्म। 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 हम्म।
मैं किसी समर्थ या संपन्न परिवार से तो हूँ नहीं, मेरे ऊपर ही दायित्व था, बड़ा मैं ही था,
हाँ हाँ। हम्म। हम्म।
हम्म हम्म
पिताजी रिटायर हो गए थे, नौकरी नहीं करता तो मुश्किल हो जाती।
हम्म। हाँ। हम्म।
तो यहाँ तक बातें आई ज़िंदगी में, लेकिन कभी मैंने हाँ हार नहीं।
हम्म। हम्म। हार नहीं मानी। हम्म।
अब आके क्योंकि टेंशन इतनी रही है और मैंने उन्हें कभी महसूस नहीं किया, लेकिन वो अंदर ही अंदर मेरे शरीर को एक तरह से क्षय करती रही, तोड़ती रही।
हम्म। सही बात है। हम्म। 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 हाँ। हम्म।
तो अब आके जो है वो शरीर में अब चलने फिरने में, इसमें काम करने में, लेकिन मंच पे जाता हूँ तो फिर वही पता नहीं कहाँ से प्रभु शक्ति दे देता है।
हम्म। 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 ऊर्जा आ जाती है। वो जनता का प्यार है।
हाँ।
अच्छा, आज वही चीज़ को लेके हम यहाँ पर बैठे हैं और क्योंकि जनता जो थी बार बार प्रश्न लिखती थी जा रही थी, तो यही हमने एक सेगमेंट स्टार्ट कर दिया है, जनता के सवाल santosh anand जी के जवाब।
जी। जी।
आज जो क्वेश्चन लिए गए हैं आपके प्रशंसक, तीन प्रशंसक प्रशंसक हैं जिनके हमने तीन प्रश्न एक कैटेगरी से उठाए हैं।
हाँ। अच्छा।
tiranga जो फिल्म है उसके गीत को लेके ही <laughs> तीनों ने प्रश्न आपको भेजे हैं, उनका उत्तर आपको देना है।
अच्छा अच्छा। हाँ।
आज चाहे शिवरात्रि की, चाहे कांवड़ चल चल रही हो, वहाँ पे भी ये आन तिरंगा है मेरी जान तिरंगा है, ये शान तिरंगा है, यही गीत चलता है।
हाँ जी हाँ। हाँ ये शान हाँ। हाँ।
चाहे शादी हो, चाहे आजकल शादी में भी यही गीत चल रहा है, क्योंकि प्रधानमंत्री जी की जो मुहिम भी चल रही है har ghar tiranga है, उससे वो भी जुड़ के हर एक शादी हो, विवाह उत्सव हो।
हाँ हाँ। नहीं नहीं, मुझे ये भी तो मालूम हुआ कि पंद्रह अगस्त पे प्रधानमंत्री जी ने अपने पेज पर किया, उस पर ये गीत और उसमें वो स्वयं अच्छा, और मुझे पता नहीं, मुझे क्या है, हाथ कांपता है ना, तो मैं ये तुम्हारा स्मार्टफोन तो इस्तेमाल करता नहीं।
जी जी। हाँ जी। जी जी बिल्कुल डाला है और उन्होंने ये डाला था। हम्म, स्वयं चल रहा है। हाँ हाँ। जबकि है सब कुछ आपके पास। <laughs>
नहीं, सब कुछ है पर तुम लोग, अच्छा मुझे कोई बता के भी नहीं देता है, तो पता नहीं क्यों।
हम्म।
हम बताते हैं पर आपको समझ में नहीं
तो
ये देखिए छोटे सन, लि, लिटिल santosh anand जी बोल रहे हैं पीछे से।
आता है। The problem is that.
<laughs> भाई अब यही है बात, क्या है ना, tiranga भारत का प्रतीक है,
<laughs> जूनियर। जी जी जी। हम्म। हाँ। tiranga भारत का प्रतीक है।
ये प्रधानमंत्री भारत के प्रतीक है, राष्ट्रपति भारत के प्रतीक है, ये हमारे प्रतीक है।
सही बात है, बिल्कुल सही बात है। हाँ।
उसी तरह tiranga भारत का प्रतीक है।
बिल्कुल।
आप कभी भी देखो, क्रिकेट मैच देखो, तो आप देखिए कितना tiranga लहराते हैं, तो उस टाइम जो है जोश आता है।
हम्म। सही बात है।
tiranga मतलब जोश।
और इस बार तो 15 अगस्त पे ऐसा लग रहा था tiranga की दिवाली हो रही है, हर घर पे tiranga लहराया जा रहा था और गीत बज रहा था, ये आन तिरंगा है, ये शान तिरंगा है, मेरी जान तिरंगा है।
नहीं तो ये हम, हाँ अच्छा, मैंने भी नहीं सोचा था।
आप तो दिल्ली से बाहर थे तब, प्रोग्राम में थे आप तब भी।
मैं हाँ मैं हाँ लखनऊ गया हुआ था।
हाँ, आप उस दिन थे नहीं दिल्ली। हाँ।
तो वहाँ के उप मुख्यमंत्री ब्रजेश पाठक, उन्होंने मेरा सम्मान किया और I T B T के सैनिक और आई जी डी I जी पता नहीं कितने, और सब गा रहे थे ये ये आज तिरंगा है।
हाँ। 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 सब
मैं समझा, मुझे पता ही नहीं, मुझे ये भी पता नहीं कि कांवड़ में ये या तो भोले शंकर के भजन बजे हैं और या ये गीत बजा है।
हाँ। हाँ। हाँ, हाँ, बजे हैं। जी, जितने भी बोले थे इस बार उन्होंने सबने ही इसी गीत को मतलब उनके जितने भी डीजे चल रहे थे यही गीत हाँ, सर्वाधिक।
हाँ यही सुनने मैं, मैंने नहीं देखा।
स सर्वाधिक।
आप देखिए कितनी बड़ी विडंबना है। और सब, सबसे पहले मैं मुजफ्फरनगर गया तो वहाँ पर सब लोग बोले साहब इतना मजा है आपको पता ही है क्या भाई।
हुँ। हाँ, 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 अभी जो पीछे प्रोग्राम हुए थे, हाँ।
तो
अच्छा, पहला जो प्रश्न है डैडी, जो एक प्रशंसक हैं, बिजनौर से हैं, उन्होंने भेजा है, उसका उत्तर आप दीजिए।
जी हाँ
तिरंगा का आपके जीवन में क्या महत्व है?
प्रारंभ से, क्योंकि जब हम जैसे ही बचपन में ही हम लोग ये तिरंगा लहराता था तो देशभक्ति की भावना जगती थी।
हुँ। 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 हुँ, हुँ, हुँ।
तब तो यही गीत था, विजयी विश्व तिरंगा प्यारा, झंडा ऊंचा रहे हमारा।
हुँ। हुँ।
अब वो अच्छा इतना अर्थ भी नहीं समझते थे, लेकिन इतना ज़रूर था कि इसका संबंध देश से है, राष्ट्र से है।
हुँ। हुँ। हुँ।
अब देश की जगह हमको राष्ट्र भी बोलना पड़ेगा, क्योंकि राष्ट्र में व्यापकता है, समझ के।
हुँ। हाँ, हाँ, हाँ। हुँ।
तो हम लोग जो हैं इसीलिए राष्ट्रपति बोलते हैं,
हुँ। इसीलिए राष्ट्रपति बोलते हैं।
है ना।
हुँ, हुँ।
तो मेरा मतलब ये है कि देश की भावना जो जगाए, जो भी
हुँ। हुँ। हुँ।
हमारा उसके लिए नमन है, हमारा जो कुछ भी सर्व सर्वस्व है वो उसको अर्पित है, समर्पण है।
हुँ। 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 समझ
और आदमी के पास ज़्यादा से ज़्यादा क्या होती है? जान उसकी, उसके प्राण, वो भी देश के लिए, राष्ट्र के लिए निछावर है।
हाँ, हाँ, बिल्कुल वही प्राण।
सबसे पहले है राष्ट्र और उसका प्रतीक है तिरंगा।
हुँ। हुँ। वाह, वाह, वाह! अच्छा, ये एक प्रशंसक जी ने ये लिखा हुआ है कि जब तिरंगा फ़िल्म की कल्पना हो रही थी और जब स्क्रिप्ट लिखी जा रही थी तो क्योंकि आपके लिए ये सभी लोग जानते हैं कि धुन आपकी ज़्यादा हुआ करती थी आपके गीतों में, है ना?
हाँ। नहीं, ऐसा नहीं, मीटर मैं बना, बात क्या है कि ऐसा नहीं सबको वो देना चाहिए, लेकिन इतना ज़रूर है कि मैं मीटर सोच समझ के बनाता था कि ये क्या है।
हुँ, हाँ, जैसा कि लोग हाँ। हाँ। हुँ। हम्म।
अब जब मैंने एक प्यार का नगमा लिखा, ये सोचा ही नहीं कि सिर्फ भारत नहीं, पूरी दुनिया के दिलों का ये ये गीत बन जाएगा।
हाँ। हम्म। मिलेनियम सॉन्ग है। हम्म हम्म।
मैं कहीं जाता हूँ, लोग मुझे सुनाते हैं, मैं तो एक आधी लाइन नहीं पढ़ पाता हूँ।
हम्म। अभी बोलना नहीं चाहिए पर जो मैंने भी अपनी आंखों से देखा है नेशनल एंथम की तरह जब भी समापन होता है लोग खड़े होके उस गीत को गाते हैं।
नहीं, वैसे ही मेरे जाते ही खड़े, पता नहीं क्यों वो कुछ पाकर खोना है, कुछ खोकर पाना है।
हम्म। हम्म।
मैंने बहुत कुछ खोया है, लेकिन जनता का दुलार, जनता का प्यार इतना मिला है कि मेरे पे आंचल नहीं है जिसमें उसको मैं संभाल सकूं।
हाँ। हम्म। हम्म। हाँ। समा सकूं।
जब ये तिरंगा का गीत लिखा गया
हम्म। हाँ।
तो इसके प्रोड्यूसर डायरेक्टर वो आए वहाँ पर, मेरे पास laxmikant pyarelal उन्होंने लेके आए।
हम्म। हम्म। हम्म।
उन्होंने कहा साहब इनका ये नाम है और ये कोहराम वगैरह फिल्म बना चुके हैं ये।
हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म।
मुझे इस चीज़ से कोई नहीं, मैंने तो बोले कि ये तिरंगा नाम से फिल्म बनेगी।
हम्म। हाँ।
तो फौरन ही
हम्म।
मैंने मुखड़ा वहीं का वहीं दिया,
हम्म।
ये आन तिरंगा है, ये शान तिरंगा है, मेरी जान तिरंगा है।
हम्म। हम्म। उसी समय।
उसी समय अरमान तिरंगा है, अभिमान तिरंगा है, मेरी जान तिरंगा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और laxmikant pyarelal ने फौरन ही इस पर धुन बन नहीं नहीं, वैसे वो जो प्रोड्यूसर डायरेक्टर थे वो स्टार कास्ट पे बहुत उनको ये था, उनको ये नहीं था कि ये गीत कमाल करेंगे।
हम्म। तब तक ये भी नहीं पता था स्टार कास्ट क्या है फिल्म की। हम्म। हम्म। अच्छा। हम्म। हम्म। बिग स्टार कास्ट. हम्म। अच्छा वो ये सोच के कि बिग स्टार कास्ट है।
अरे हाँ, तो ये अच्छा बिग स्टार कास्ट में भी बड़ा अजीब था, दोनों ईगोइस्ट थे, raaj kumar और nana patekar.
अच्छा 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 अच्छा। हम्म। <laughs> हाँ सही बात है ये तो। हाँ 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 हाँ।
और ये हो रहा था यार ये फिल्म बनेगी भी कि नहीं, तो एक गीत उसमें डाला गया बाकायदा।
अच्छा हाँ सही बात है। हम्म। हम्म स्पेशल।
हाँ, तो वो, तो वो उसमें मैंने शुरू में ही दो लाइन लिख दी, तुम तुम हो, हम हम हैं, ना तुम कम हो ना हम कम हैं, जानी पीले पीले वो बोलना नहीं चाहता था मैं।
हम्म। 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 जानी। <laughs> <laughs> वो <laughs> पर आज भी वो हर दावत की शान है।
आप आप देखिए रक्षाबंधन का गीत, इसे समझो ना रेशम का तार भैया।
हाँ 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 उस फ़िल्म के बारे इसे समझो ना। उसके बारे में भी क्वेश्चन आ रहे हैं, उसके बारे में कि किसी दिन हम बैठेंगे।
हाँ।
अभी हम अब सेगमेंट हम चलाते रहेंगे और आपने जान ही लिया होगा। दूसरा जो प्रश्न है प्रशंसक का।
नहीं, अभी मैं इस पे और बोलना चाहता हूँ।
जी जी। जी बिल्कुल कंटिन्यू।
मैं ये चाहता था कि लिप मूवमेंट से ये गीत गाया जाए,
हम्म। हम्म। अच्छा हम्म।
लेकिन वो प्रोड्यूसर डायरेक्टर की अपनी वो होती है, हर प्रोड्यूसर का अपना वो होता है।
हम्म। हम्म। हाँ। हम्म नज़रिया।
जैसे मनोज कुमार जी ने पूरी फिल्म इस डिपेंड कर दी थी, शोर एक प्यार का नगमा है, मौजों की रवानी।
हम्म। मैं आज रोटी जी।
ये प्रोड्यूसर डायरेक्टर पर बड़ा डिपेंड करता है।
मैं आज ऐसे ही यकायक बात मैं बोल रही हूँ इस गीत के मतलब जो आप बोल रहे हैं कि पूरी फ़िल्म ही डिपेंड हो जाती है। मैं रोटी कपड़ा और मकान ऐसे ही देख रही थी आज।
मैं मैं हाँ मैं हर गीत को यही सोच के लिखता हूँ, हर गीत को, कि ये फिल्म को उभार के ले जाए और एक नीचे का मजदूर हो, किसान हो, बिना पढ़ा लिखा हो और एक बेहद विद्वान हो, आलिम फाजिल काबिल कोई भी हो, वो सारे के सारे गाएं।
हम्म। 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 सारे के सारे गाए।
मैं गाएं, लोग आज गाते कहाँ हैं, सुन लेते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
अच्छा, लोगों को मुखड़ा भी याद नहीं होता। ये प्रभु की कृपा है कि मेरे पूरे गीत लोगों को याद है।
हम्म। मुँह ज़बानी।
तो यही मैं चाहता था इसको, तिरंगा को, कि लिप मूवमेंट से ये गाया जाए, लेकिन मैंने लिखा दिल से और उसकी कृपा भी हुई प्रधानमंत्री जी का और उनके जो अधिकारीगण हैं उन सबका मैं हाथ जोड़ के अब अभी अभिवादन करना चाहता हूँ।
हम्म। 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 इसी से जुड़ा हुआ अगला प्रश्न है। इसी से जुड़ा हुआ अगला प्रश्न है।
हाँ, अरे वाकई उन, उनकी कृपा रही जो उन्होंने अपने पेज पे डाला।
<laughs> क्या बात। हम्म। और उन्होंने वो वाला स्टैंजा डाला है, हमको जो करना है, क्या है, गाइए।
और हाँ, ये ये मैंने तब हमको जो करना है वो तो करके ही हम जाएंगे, आने वाले कल फिर आकर मौसम नया बनाएंगे।
करके ही हम जाएँगे, ये
मौत आने वाले कल फिर आकर मौसम नया बनाएंगे। मौत फरोशों से कह दो अब उनको हम दफनाएंगे, और अपने अपने नापों का वो खुद ही कफन सिलाएंगे।
खुद ही कफन सिलाएंगे,
आवाज तिरंगा है, ऐलान तिरंगा है, मेरी जान तिरंगा मेरी जान तिरंगा है।
ऐलान तिरंगा है, मेरी जान तिरंगा है, अगला प्रश्न भी इसी पर है।
क्या तो बोलो।
प्रशंसक जी ने भेजा है, प्रधानमंत्री जी द्वारा har ghar tiranga मुहिम से जो राष्ट्र ध्वज की जो राष्ट्र ध्वज के प्रति सम्मान की सीख दी, दी जा रही है, इस पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है?
है इसमें घर घर नहीं, दिल दिल में होना चाहिए।
जी। दिल दिल में तिरंगा है, वाह वाह वाह।
घर घर में जब पहुंचेगा तो दिलों में अपने आप पहुंचेगा।
हाँ।
ये हमको हमेशा तिरंगा ध्यान में रखना चाहिए। राष्ट्र का प्रतीक है हमारे।
हाँ।
हम नतमस्तक हैं।
हम्म, खून खौल जाता है अगर कोई उसको जरा सा भी नीचे भी खून खौल जाता है।
मैंने बिल्कुल हाँ। अच्छा, जो ढीला गीत होता है ना उस पर मतलब तिरंगे पर, वो ठीक नहीं लगता मुझे।
हम्म। हम्म। हाँ। हम्म।
तिरंगे में जोश आना चाहिए, उबाल है ना, हाँ।
जोश, उबाल, खून में उबाल आना चाहिए, आना चाहिए, बिल्कुल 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 उबाल आना चाहिए।
याद शहीदों की आएगी जब ये ध्वज फहराएंगे, याद शहीदों की आएगी जब ये ध्वज फहराएंगे, इसके तीनों रंग कयामत तक यूं ही लहराएंगे।
हम्म। हम्म। की आएगी। हम्म। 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 हम्म।
इसके तीनों रंग कयामत तक यूं ही लहराएंगे।
कयामत। हम्म।
और मतलब ये है, आज़ादी जिनके दम से है उनका नाम बढ़ाएंगे,
हम्म। उनकी कुर्बानी।
उनकी कुर्बानी को यारो हरगिज नहीं लजाएंगे।
हम्म।
विश्वास तिरंगा है, वरदान तिरंगा है, मेरी जान
मेरी जान।
तिरंगा है। ये
<laughs> खून खौल जाता है।
अरे खून खोलना ही चाहिए देश के नाम पे। हमारे पास और है क्या?
क्या रहा होगा जब हमें तो आज़ादी मिली है, हमें तो आप लोगों, आप माता पिता ने सब कुछ दिया है, क्या रहा होगा
अरे ये तो हमसे पूछो ना, हम
हम्म, जब मतलब वो लोग घर छोड़ के निकले होंगे सर पे कफन बांध के कि अब नहीं आएंगे।
वो मतलब उसमें क्रांति में है ना, ये मेरा मेरा चना है अपनी मर्जी का, ये दुश्मन है खुदगर्जी का, सर कफन बांध के निकला है, दीवाना है ये पगला है।
हम्म। क्रांति में है। मेरा चना है अपनी। हाँ। सर कफन बांध। हम्म। सही में मिट जाने को मिट जाएगा।
तो मिट जाए आज़ाद वतन कर जाए। तो ये हमने आंखों से देखी है ये चीज़ें, आंखों से, मतलब मैं आपको बताऊं, मैं बहुत छोटा था बेटा, तो वहाँ पर अंग्रेज़ों से ज़्यादा जो अंग्रेज़ों के चमचे थे गुलाम थे जमींदार, मतलब गुलामी जिनके
हम्म। आंखों से देखिए। हाँ। हम्म। हम्म। आप उस वक्त तकरीबन कितने साल के रहे होंगे? मतलब
मैं आठ साल का था जब आज़ाद।
मतलब झाई माई झाई माई आपको याद है?
झाई माई क्या माँ मना करती थी, वो एक दगाले दगाले थे, तो वो क्या है, लगान चुकता नहीं होता था किसानों से, तो वो लोग कर्जा लेके लगान चुकाते थे।
हम्म। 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 हम्म।
तो वो कर्जा जो देता था उसने रस्सा बांध रखा था अंदर, और उस पर उल्टा लटका के और कोड़े मारते थे, डंडे मारते थे।
हम्म। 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 हम्म।
मैंने वो जो मैंने लिखा है ना, लाखों कोड़े टूटे फिर भी टूटा ना दमखम चना जोर गरम।
हम्म। फिर भी टूटा ना दमखम चना जोर।
तो वो यही तरह वहाँ वो वो दिमाग में था।
हम्म। वही चीज को लेके।
माँ मना करती थी, अम्मा बोलती थी उधर मत जाइयो उधर, लेकिन मैं जानबूझ के जाता था और झिझरियों से देखता था।
हम्म। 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 अच्छा।
फाटक बंद होता था, झिझरियों से देखता था और अंदर देशभक्ति की भावना।
हम्म। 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 उसी वक्त से जाग गई थी।
वहीं से इकतालीस साल लगातार लाल किले में देशभक्ति की कविताएं।
हम्म। जबकि आठ साल का बच्चा। हम्म। बिल्कुल।
तीन युद्ध,
मैंने ये सुना है।
चीन का बासठ, पैंसठ इसका पाकिस्तान का, और फिर वो इकहत्तर वाला जो है बांग्लादेश जो बना, और वो वैसे कारगिल का भी हुआ,
हम्म। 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 इकहत्तर का। हम्म। बांग्लादेश। हम्म। हम्म। ढाका। हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन कारगिल का जो है उसका यहाँ हमको इतना वो, पर हमने गीत तब भी लिखे।
हम्म। असर पड़ा। हाँ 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 हाँ।
कश्मीर पे पहला गीत मैंने लिखा था जो लाल किले में।
आपका है। हम्म। बिल्कुल मैं मैं तो बहुत छोटी थी और जब तक तो बिल्कुल एस्टेब्लिश हो चुके थे आप जब हम लोग आए हैं दुनिया में और लेकिन मुझे ये पता था कि लोग विदेशों से सुनने आते थे।
हाँ। हाँ
लाल किले का उस समय बहुत क्रेज होता था जिस तरीके से।
बहुत विदेशों से आते थे ये, इधर ये बागपत, ये शामली तक से लोग टैक्सी करके आते थे।
हाँ हाँ। हम्म। हम्म। और एक इस तरीके का होता था जैसे अ, एक क्रेज होता है ग्लैमर का, सेलिब्रिटीज का, वीआईपी का, कवियों को आपका एक अजी, अजीब सा एक रुतबा हुआ करता था।
हाँ जी हाँ, बहुत।
लोग मतलब देख मैं हम्म।
भाई तीन तीन चार कवि थे जिनका मोटो में नाम लिखा जाता था।
अच्छा। अच्छा, ये कवि भी ध्यान देते होंगे ना, मेरा मोटा है है ना।
नहीं ध्यान क्या मतलब, आप देखिए अगर ऐसा नहीं हो तो प्रेरणा कैसे मिलेगी?
हाँ। हम्म। प्रे बिल्कुल कंपटीशन जब तक नहीं आएगा तब तक आगे की प्रेरणा नहीं आती।
कंपटीशन ऐसा नहीं, ईर्ष्या वाला नहीं होना चाहिए।
हम्म। ईर्ष्या वाला नहीं होना चाहिए, सही बात है।
ये इसने इतना बढ़िया लिखा है, मैं क्यों नहीं लिख सकता, ये होता था।
हाँ, ये कंपटीशन था।
वो पहले उसमें सब नाम दिए जाते थे, डॉक्टर हरिवंश राय बच्चन, नीरज, बैरागी, काका हाथरसी और आपका लाडला santosh आनंद।
हम्म। हम्म। जी। नीरज हम्म। हम्म। हम्म।
ये मतलब मैंने देखा बेटे, और तब के पोस्ट पोस्टर होंगे तब के तो और मुझे जो है सबसे शुरू से ही बड़े बड़े लोगों का आशीर्वाद मिला।
मैंने भी देखा है। हाँ हाँ। हम्म। सही बात है, सही बात है।
मुझे फ़िल्म लाइन में भी घर से लेके गए हैं, मैंने कोई कोशिश नहीं की।
हम्म। वो दौर मैंने भी अपनी आंखों से देखा है।
हाँ वो तुमने देखा होगा।
हाँ, वो दौर मैंने भी पंच सितारा होटलों की वो पार्टियां देखी हैं।
हाँ
जैसे ही आप जाते थे सब छोड़ के वो भीड़ एक अलग हो जाती थी।
हाँ।
और मतलब आज भी वही क्रेज़ है, मैं मैं आज भी वही, आज तो आज के जो सोशल मीडिया है इसने बहुत ज़्यादा और बढ़ा दिया है।
आज तो और ज़्यादा है। हाँ।
लेकिन अब के और तब के दौर में एक फ़र्क था। तब ईर्ष्या नहीं हुआ करती थी, कंपटीशन इस तरीके का नहीं था, तब तपस्या की जाती थी गीत।
नहीं नहीं मैं मैं तुम्हें फ़र्क बता दूँ।
हाँ, ये भी बिल्कुल।
एक टेस्ट मैच होते थे, लोग राष्ट्र के लिए खेलते थे, बड़ा वो राष्ट्र के लिए अब भी होता है, लेकिन जनता में ज़्यादा होता है, क्रिकेटर में कम होता है।
हम्म। हाँ हाँ हाँ। हम्म। हाँ हाँ हाँ। जनता में ज़्यादा होता है। हम्म हम्म।
और आज है आईपीएल का ज़माना, किसको पैसा ज़्यादा मिल रहा है।
हाँ।
अब ये
हाँ, अभी पैसे पे आ गई बात।
कविता आप देख रहे हो, ये टीवी पर भी क्या दिखा रहे हैं, है ना।
हम्म। सही बात है। हम्म हम्म।
मतलब ये है कि आप जो है इतना संकुचित कर दिया आपने।
हम्म हम्म।
कविता बहुत व्यापक चीज़ है, ब्रह्मांड से भी बड़ी है कविता।
हाँ। ये तो इतना बड़ा सागर है जो जिसका कोई अंत ही नहीं है।
अरे भाई इतना प्यार मिलता है।
हाँ।
मैं प्रयागराज अभी गया, तुम्हारे पति मेरे साथ गए थे, है ना, और वो कहते हैं इतने फूल बरसाए गए।
अभी अभी हाँ। <laughs> मैंने लाइव देखा था आपको वहां से और अ, मुझे ऐसा लगता है हाँ आपका लाइव स्ट्रीमिंग हुई थी इस पे हमारे पे।
आ, आ। अभी अजमेर गया, वहाँ गुवाहाटी और मुजफ्फरनगर में तो भाई दो बार बुलवाया, जबकि मैं जाता नहीं।
हाँ। हम्म।
आखिर में बोले कि वो एसएसपी आए हुए थे, बोले साहब मैं जाना चाहता हूँ और मैं परसों से आपके गीत सुन रहा हूँ, आप जो है एक बार।
हम्म। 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 हम्म।
तो मैं जा गया, वहीं मुझे ये पता पड़ा कि कांवड़ यात्रा में, फिर बुलंदशहर गया, वहाँ कांवड़ यात्रा, हाथरस गया, वहाँ कांवड़ यात्रा।
हाँ। हम्म। हम्म। अच्छा। हम्म। बाघा बॉर्डर पे भी वो तो डेली चलता है वहां पे, मैंने सुना है वो गीत है।
ये मतलब एक आए थे कानपुर से, वो बाघा बॉर्डर, उन्होंने कहा कि पहला गीत ही ये बजता है, ये आन तिरंगा है, ये शांत।
जो बॉर्डर। हम्म हम्म हम्म, हाँ हाँ। हाँ सही बात है। सही बात है। सही बात है।
लेकिन अब जो प्रेरणा मुझे मिल रही है वो अपने प्रधानमंत्री से मिल रही है।
हम्म। जी। क्या बात है।
मैंने ऐसा प्रधानमंत्री, मैं हमेशा ये सोचता रहता हूँ कि ये सोते कब है,
हम्म। हम्म।
सही बात है।
और ये सोचते कब है?
क्या <laughs> ये
दोनों दोनों बातें सोचता हूँ। ये सोते कब है और सोचते कब है और कब क्रियान्वित कर देते हैं।
हम्म। हम्म। क्या बात है, इसे सीख लेनी चाहिए आज की पीढ़ी को, ये सीख लेनी चाहिए।
सीख, मैं देखिए, मैं कृष्ण युग में तो पैदा हुआ नहीं।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
कहते हैं कि उन जैसा कर्म योगी आज तक पैदा नहीं हुआ, है ना?
कर्मयोगी। हाँ, सही बात, सही बात है।
लेकिन मैं मोदी युग में, मैं modi ji से उम्र में मैं बड़ा हूँ, है ना?
मोदी युग। हाँ हाँ हाँ। हम्म हम्म हम्म।
लेकिन मैंने ऐसा कर्मयोगी आदमी नहीं देखा।
बिल्कुल सीख लेनी चाहिए आज की पीढ़ी को, बिल्कुल।
सीख नई पीढ़ी को और भावी पीढ़ी को, और वो भावी पीढ़ी के बारे में सोच रहे हैं।
हाँ बिल्कुल। हाँ। और भारत की जो भारत की संस्कृति है उसको ही लेके चल रहे हैं आगे, पाश्चात्य संस्कृति को नहीं।
हमारा देश बड़ा बहुत है। अरे ये कब बात है, पुतिन के सामने युद्ध चल रहा है यूक्रेन का, रूस का, और उसके सामने उसके मुंह पर और अपनी भाषा में, सबसे बड़ी बात क्या है, अपनी भाषा में वो कहते हैं ये ये युग युद्ध का तो है नहीं, ये कौन बोल सकता है?
हम्म। हाँ। हम्म। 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 अपनी भाषा, क्या बात है। हम्म। सही बात है। ये कौन बोल सकता है, सही बात है।
हिम्मत चाहिए।
छप्पन इंच का सीना चाहिए।
छप्पन इंच तो बहुत कम होता है, उससे बहुत, छप्पन का तो तब बताते थे, अब तो मैं कोई वो नहीं कर रहा हूँ, मैं असलियत और सच्चाई बोल रहा हूँ।
<laughs> सही। हाँ। नहीं नहीं, बहुत सरल भाषा में बता रहे हैं।
मैं हमेशा सत्य का साथ दिया है, मैंने झूठ नहीं बोला है।
हम्म। हम्म। सत्य का साथ, सच, सच्चाई बात है।
हाँ, आजकल कविता के मामले में घुसपैठिए आ गए, चुटबड़िए आ गए, मतलब मुझे जो बोलना है साहब मैं बोलूँगा।
हम्म। हाँ। बिल्कुल, यही आपकी एक वो रही है, यही यही पहचान रही है और चलते चलते
नहीं, अधिकतर क्या हो रहा है, तू कौन मैं खा खा बोले कि यार इसका नाम क्यों है इतना, इसका फलाना, इसके बारे में अफवाह उड़ाओ।
हाँ। अच्छा, यहाँ मैं एक बात और कहना चाहूँगी, क्योंकि आपके पेज पर, आपके चैनल पर लो बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं, प्रश्न आते हैं।
हाँ,
देखिए, अगर कि, किसी को भी, किसी भी आयोजक को संतोष जी के साथ प्रोग्राम कराना है, आप डायरेक्ट मैसेज भेजिए, आप डायरेक्ट बात कीजिए इनसे। ये खुद अपनी जो भी अगर सुविधा अनुसार ये आ सकते हैं, ये डैडी खुद बात करेंगे। डैडी सबका सम्मान करते हैं, आप किसी मीडिएटर को लेके मत चलिए, आप डायरेक्ट डैडी से बात कीजिए। अगर उन्हें लगता है कि वो उस प्रोग्राम में, क्योंकि वो सबका ही सम्मान करते हैं, ऐसा है कि नहीं, ऐसा नहीं है कि डैडी प्रोग्राम्स में नहीं जाते, क्योंकि आए दिन आयोजकों के मैसेजेस आ रहे हैं।
अरे कल कल से भी एक पड़े हुए हैं, तीन दिन का बोल रहे हैं, भाई मैं तीन दिन कैसे रहूँगा देहरादून में।
हम्म। अच्छा, एक चीज़ और है, क्योंकि आप लोगों को ऐसा लगता है कि आए दिन घर पर भी आते रहते हैं, मम्मी को भी पता है कि घर पर भी आपसे मिलने वाले लोग आते रहते हैं।
<laughs>
मैं यहाँ पर एक चीज़ आपसे रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, और अब हम लोग ये क्या करेंगे कि जिस भी प्रांत में, जिस भी स्टेट में अगर कार्यक्रम होगा, तो मैं पहले से यहाँ पे सूचना दे दूँगी, अगर आप लोग आपके निकट है और आपके पास समय है तो वहाँ जाकर आप संतोष जी से मुलाकात कर लीजिए, पिक खिंचवा लीजिए। और जल्दी से जल्दी हम लोग कोशिश ये कर रहे हैं कि एक पब्लिक मीटिंग मीटिंग रखें, क्योंकि घर पे नहीं हो पाता है। आप लोग हाँ कल ही है दिल्ली वाले और दिल्ली से नज़दीक वाले जितने भी हैं, कल आप राजघाट गांधी दर्शन में आ जाइए, साढ़े बारह बजे के करीब डैडी वहीं पे मिलेंगे।
ये कल ही है पब्लिक मीटिंग है मतलब
और दोस्तों एक और मित्रों एक और अच्छी बात है, अरमान तिरंगा है के ही नाम से कल कार्यक्रम है, तो आप लोग वहीं पर जिनको भी मुलाकात करनी है, दिल्ली हैं, दिल्ली से नज़दीक हैं, जो अपने उनके पास समय है, समय के अनुसार कल वो आ सकते हैं। आप अपनी पिक्स खिंचवाइए, क्योंकि दर्शन कीजिए, और हम एक पब्लिक मीटिंग रखेंगे, अरेंज करेंगे।
नहीं, दर्शन नहीं, मुलाकात दिल में।
हम्म मुलाकात कीजिए।
मैं नई पीढ़ी से बहुत प्यार करता हूँ।
आपका, आप घर पर,
ये भावी पीढ़ी भारत है।
आप घर पर नहीं होते हैं कई बार, जैसे आप कल घर पर नहीं थे तो मम्मी के पास भी आते हैं लोग, है ना मम्मी, इस तरीके से, तो बड़ा वो होता है, बड़ा डिसअपॉइंटेड हो जाते हैं आपके प्रशंसक हैं, आपके चाहने वाले हैं।
जी। हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
ऐसा नहीं है कि आपको ऐसे ही बोल देते हैं, ये चाहते बहुत हैं, पर क्या होता है घर की एक वो भी होती है, मर्यादा भी होती है।
हम बहुत चाहते हैं।
और अब कोशिश ये की जाएगी कि जहाँ पे भी प्रोग्राम होगा आपको मैसेज कर दिया जाएगा, आप वहाँ पे मुलाकात कीजिए, बात कीजिए डैडी से, जो भी बात है, आपका जो क्वेश्चन है डायरेक्ट पूछना है, डायरेक्ट पूछिए।
नहीं, कोई मिलना चाहे तो वो पहले से बात और बल्कि तुझसे ही बात कर लेना।
हाँ, पहले से आप प्लीज़ ज़रा एक मैसेज ज़रूर कर दिया करो।
हाँ बोल देना तो कि मुझसे क्यों मे, मेरे पास तो ये स्मार्टफ़ोन वगैरह है नहीं।
<laughs> वो क्या होता है, हाँ बिल्कुल आप मुझसे बात कर लीजिए। कई बार क्या होता है समय की व्यस्तता है।
मैं तो एक वैसा फ़ोन रखता हूँ।
<laughs>
मैंने आपको बताया, मुझे यही पता नहीं कि ये आज तिरंगा है, इतना मशहूर हो रहा है, लोग गा रहे हैं और मुझे सुन के मैं ही स्तब्ध रह गया, भाव विभोर हो गया।
हाँ। हाँ।
अभी भी हूँ तो मैं आपके प्यार से, और आप, आपका तिरंगा के प्रति अनुराग, ये सबसे बड़ी बात है।
अभी वो हाँ बिल्कुल, यही बिल्कुल आप लोग बिल्कुल बात कीजिए, और जिस भी जैसा भी संभव होगा उसी तरीके से मुलाकात हो जाएगी आपकी डैडी से। मैं पब्लिक मीटिंग का आयोजन जल्दी फिर भी करूँगी, जिसमें क्या होता है कि जितने भी आसपास के हैं, नज़दीकी जो प्रशंसक हैं वो मिल सके। लास्ट एक क्वेश्चन है, एक प्रश्न है प्रशंसक का, आपके लिए क्या महत्व रखता है तिरंगा या झंडा?
देखिए, सुनिए सुनिए, झंडा लग, झंडा लगता है डंडे में,
क्वेश्चन सोच के भेजा है उन्होंने। हाँ जी। हाँ देखिए, सुन लीजिए ये बात। हाँ।
समझ गए?
हम्म हम्म
और ये एक कपड़े से बनता है, समझ गए?
हम्म हम्म हम्म
अब आप उसको कैसे भी कर लीजिए, है ना?
हम्म हम्म
झंडा ऊंचा हमारा रहेगा डंडे के साथ, हमारा झंडा भी उतना ही ऊंचा होना चाहिए, यानी कि हमारी शक्ति भी
हम्म
हमारे प्रधानमंत्री ने एक बहुत अच्छी बात कही अभी जवानों के सामने।
जी, स्वागत है। हम्म।
उन्होंने कहा बिना सामर्थ्य के शांति नहीं आ सकती।
अरे वाह।
बहुत तो सामर्थ्य क्या है?
हम्म। हम्म।
झंडा उसका और वो तिरंगा, दोनों एक दूसरे के पर्याय हैं।
हाँ। हम्म। हम्म। हाँ।
समझ गए?
हाँ।
हमारा झंडा तिरंगा है और तिरंगा हमारा झंडा है, और ये दोनों ऊंचे रहने चाहिए।
हाँ। बिल्कुल।
ये तब रहेंगे जब हमें सामर्थ्य होगी।
हाँ। बिल्कुल।
और भावी पीढ़ी को हमेशा, मैंने क्या बताऊं साहब, मेरी टांग खराब हो गई शुरू में ही, लेकिन दिल था कि मैं भी जाऊँ, सेना में जाऊँ, ख़ास तौर से एयरफोर्स में जाने का मेरा मन था, लेकिन मैं क्या करूँ, अब हवाई जहाज़ में बैठता हूँ तो वो उन दिनों की याद करता हूँ जब मैं सोचता था कि मैं भी देश के लिए सैनिक सैनिक बन के उड़ूँगा।
हम्म। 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 हाँ। हाँ। हम्म। हाँ। उड़ूं सैनिक। हाँ। सैनिक बन के उड़ूंगा, हाँ सही बात है।
तो वो बात है।
हाँ।
अब अब सारी बातें हैं, हमें हमारा
आज भी, आज भी आप, आज भी उड़ रहे हैं अपने गीतों के, आज भी घर घर में है भाई।
नहीं गीत में तो बात क्या है, कर गीत में अभी भी लिखता हूँ, जब नहीं लिख पाता हूँ तो मैं उदास हो जाता हूँ, बहुत भारीपन होता है सिर्फ गीत के लिए।
हाँ। हाँ जी। हाँ। हम्म। हाँ। हम्म। पता है मुझे। हाँ बिल्कुल।
और गीत ही, अगर ये गीत नहीं होता तो शायद मैं जिंदा भी नहीं रहता।
हम्म। सही बात है, सही बात है।
अब अब मैं चल फिर नहीं पाता हूँ, एक आधे आदमी की भी ज़रूरत पड़ती है भैया।
तो हम्म। मैंने आपको खुद देखा है, हम मम्मी भी, हम लोग बात भी करते हैं घर पर।
हाँ।
हम लोग अब तो भैया जब से गए हम लोग हॉलीडेज पे कम जाते हैं, हम एक महीने के लिए मसूरी या नैनीताल जाया ही करते थे जब गर्मियों में।
हाँ वो वो ही तो सबसे जा हाँ।
तो मैंने खुद देखा है डैडी केम्प्टी फॉल आप सबको ही पता होगा, मसूरी में बड़ा फेमस एक <laughs> पिकनिक स्पॉट है।
हाँ हाँ
नीचे उतर जाया करते थे नीचे, और वो बड़ी खड़ी खड़ी वो
हाँ हाँ खड़े क्या, मैं चोटियों पे चढ़ता था जो मतलब कोने वाली, तो, तो अब मैं देखता रहता हूँ तो अब कभी कभी सोचता हूँ क्या ये पहाड़ी मेरे पैरों के नीचे आएगी, उल्टा सोचता हूँ।
ये ये मैंने भी अपनी आंखों से देखा है। हम्म। नहीं नहीं।
पहले तो ये था कि मैं चढ़ जाऊँगा इस पर, तो अब होता है होता है।
हाँ। होता है। हम्म।
अब ये
ये जिंदगी है।
अरे ज़िंदगी पे इतने गीत लिख डाले
हम्म।
और ज़िंदगी को मैं अभी तक नहीं समझ पाया।
मैं क्या कोई नहीं समझ पाएगा, कोई भी, कृष्ण भगवान भी नहीं समझ पाए।
सही बात। हम्म।
ऊपर वाले ने इतने लोग भेजे दुनिया में, एक से एक आला दर्जे के, लेकिन नहीं समझ पाए, अधूरा छोड़ के और चले गए।
हम्म। हाँ, हाँ। नहीं समझ पाए। और वो, वो, वो जो लेख है वो आज तक पूरा ही नहीं हो पाया।
नहीं, ये लेख कभी पूरा, बात सुनो, मैंने एक जगह लिखा है, रह जाए तो रास्ता है, मिल जाए तो मंजिल है।
अधूरा। हम्म। हम्म। मिल जाए तो हम्म, बिल्कुल।
जो प्यार समझता है सब कहते उसे दिल है। तो जिंदगी का अर्थ मैं तो अब यही मानता हूँ कि प्यार है,
हम्म। हम्म। प्यार है, समर्पण है।
और नई पीढ़ी को हमेशा दिमाग को संतुलित रखे, देश के प्रति प्यार, पहले प्यार को समझो और समर्पित होके इस देश सेवा करो, राष्ट्र सेवा करो।
हम्म। हम्म। हाँ। हम्म। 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 हम्म।
यही तिरंगा की शान है और यही तिरंगा के लिए हमारी समर्पित जान है।
हम्म। वाह वाह वाह। तो आप सबको आपके प्रश्न के उत्तर मिल चुके होंगे और आप, अ, कमेंट बॉक्स में अपने प्रश्न भेजते रहिए। ये सेगमेंट अब आज से शुरू हो गया है। मैं अब लिखती रहूँगी, मुझे थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी, लेकिन मैं आपके लिए मेहनत करूँगी डैडी के साथ। यहाँ हमारा काम है यहाँ पर इनको बैठाना और आपका काम है प्रश्नों को भेजते रहना, उत्तर इनका देना काम है। तो चलते चलते उत्तर आप ही देंगे।
उत्तर मैं तो उत्तर, पूरब, पश्चिम, दक्षिण सब सब में घूमा हूँ, सब जगह का दे दूंगा,
हाँ। सब देंगे। आप साथ रहिए, आप इसी तरीके से प्यार बरकरार रखिए अपना। और चलते चलते ये आन तिरंगा है, एक बार हो जाए चुटकी।
उसका
चुटकी साथ में रिधिमा है, मैं हम मैं इसे हम इसे प्यार से चुटकी
थोड़ा बलगम आ रहा है, अब इसमें मैं कुछ नहीं कर सकता।
हाँ।
ये आन तिरंगा है, ये शान तिरंगा है, ये आन तिरंगा है, ये शान तिरंगा है, मेरी जान तिरंगा है, मेरी जान तिरंगा है, अरमान तिरंगा है, अभिमान तिरंगा है, मेरी जान तिरंगा है, मेरी जान तिरंगा है।
गाओ।
याद शहीदों की आएगी जब ये ध्वज फहराएंगे, जब ये ध्वज फहराएंगे, याद शहीदों की आएगी जब ये ध्वज फहराएंगे, इसके तीनों रंग कयामत तक यूँ ही लहराएँगे। इसके तीनों रंग कयामत तक यूँ ही लहराएँगे। आज़ादी जिनके दम से है, उनका नाम बढ़ाएँगे। उनकी कुर्बानी को यारो हरगिज नहीं लजाएँगे। विश्वास तिरंगा है, वरदान तिरंगा है, मेरी जान तिरंगा है, मेरी जान तिरंगा है। हमको जो करना है वो तो करके ही हम जाएँगे। अभी भी अब मैं एट्टी फोर का होने जा रहा हूँ, <clears throat> लेकिन अभी भी मैं कह रहा हूँ हमको जो कर, और प्रधानमंत्री जी को धन्यवाद।
जी, बहुत बहुत
आभारी हूँ उनका।
हमको
जो करना है वो तो करके ही हम जाएँगे। आने वाले कल फिर आकर मौसम नया बनाएँगे। आने वाले कल फिर आकर मौसम नया बनाएँगे। मौत फरोशों से कह दो अब उनको हम दफनाएँगे। अपने अपने नापों का वो खुद ही कफन सिलाएँगे। आवाज तिरंगा है, ऐलान तिरंगा है, मेरी जान तिरंगा है, मेरी जान तिरंगा।